आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम प्रस्तुत कर रहे हैं आपको क्वेश्चन नंबर 15 अपनी आस्क योर क्वेश्चन सीरीज के वीडियो का। दोस्तों, सबसे पहले आपका बहुत बहुत आभारी हूं कि आपने हमसे इंटरेक्शन शुरू किया है इस सीरीज के थ्रू। सिर्फ एक रिक्वेस्ट है कि अपने प्रोफाइल पे एक तो फोटो लगाइए जैसे रविंद्र जी ने लगाया है, और दूसरा अगर आप बता सकते हैं कि कौन से स्टेट से हैं तो भी बताइएगा, उससे थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन बनता है। तो रविंद्र लाभाड़े जी का क्वेरी है, सर मेरे अकाउंट में बोनस शेयर ऐड नहीं हुए हैं तो क्या करें? तो ये एक जनरल क्वेरी होती है, जब भी आपका स्प्लिट शेयर आता है या जब भी आपका बोनस शेयर आता है, वो इमीडिएटली जिस दिन आपका प्राइस डाउन होता है उस दिन आपके अकाउंट में ऐड नहीं होता। उसका रीजन है, हम पूरा डिटेल में करेंगे। तो इस क्वेश्चन को ऐसे लेते हैं कि बोनस शेयर का क्या प्रोसेस है, कब आना चाहिए, कैसे होगा, और इन पर्टिकुलर AARTI DRUGS में आगे की क्या प्रक्रिया होनी चाहिए। टैक्स बेनिफिट लेके जल्दी सारे पैसे निकाल देने चाहिए कि कुछ पोर्शन को रखना चाहिए और कुछ पोर्शन को बेचना चाहिए। तो पूरी स्ट्रेटजी के साथ डिस्कस करेंगे बोनस शेयर के बाद का फायदा आपको। हमने अपने चैनल पर जब बोनस शेयर आने वाले थे AARTI DRUGS को रिकमेंड किया था टैक्स बेनिफिट के लिए भी, तो उसका भी जरा सा विश्लेषण करेंगे क्योंकि कुछ क्वेरीज उसके बारे में भी आती हैं। तो चल के सबसे पहले आज हम आज का प्राइस देखते हैं। AARTI DRUGS ने आज फिर से एक अपर सर्किट बनाया है। हमने ये वीकली चार्ट निकाला है आपके लिए, तो अगर देखें एक ड्रीम रन है ज्यादातर सब ड्रग मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज की, in particular AARTI DRUGS is one of the best. देखिए जब लो बना था करीब करीब 105 के आसपास का लो बना था, अभी आज के क्लोजिंग प्राइस पे post adjustment of the price, ये सारा का सारा प्राइस एडजस्टेड प्राइस है दोस्तों स्प्लिट बोनस के बाद में, तो 809 रुपए का है। तो करीब करीब आपको लगभग लगभग 8 गुना पैसा बन गया है। किसी ने 1 लाख लगाया होगा, 8 लाख बन चुका है उसका पैसा यहाँ पर। तो ये बहुत अच्छा व्यू है आगे आने वाले टाइम के लिए। फर्दर आपका अप मूव जारी रहेगा, पर एक चीज का ध्यान रखिए दोस्तों, अभी जो रन है वो थोड़ा ज्यादा शार्प रन है, तो हमेशा थोड़ा सा प्रॉफिट अपना बुक कर लीजिए ताकि आपको एडवांटेज रहे। ये हमारी सलाह रहेगी। और टैक्स का कैसे एडवांटेज करना है वो भी हम आपको बताएंगे। तो चलकर आप जरा इसका अगर डेली चार्ट देखें तो डेली के चार्ट पर क्लियर इसने इंफॉर्मेशन बनाई हुई है कि ये कंटिन्यूअसली ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। देखिए यहां पर एक कंसोलिडेशन जोन बन गया था, आपको बना के दिखाते हैं मार्किंग करके यहां पर, ताकि आपको समझ में आए कि हम क्या कह रहे हैं। तो एक ये रेंज जो थी यहां से यहां तक की, ये देखिए यहां से हम शुरू करेंगे इसकी रेंज, ये यहां से लेकर ये एक रेंज है, ये कंसोलिडेशन रेंज है।
तो ये एक रेंज जब इसने ये सपोर्ट बना लिया है अपना 656 657 के आसपास, यहां से अब बहुत अच्छा सपोर्ट बन चुका है इसका और ये ऊपर जाने की तैयारी करेगा। हो सकता है कुछ टाइम के बाद ये एक बार फिर से यहाँ इस रेंज में आए 700 के आसपास, 700 670 के आसपास, तो वहां पर इसकी अच्छी बाइंग बन सकती है। पर अभी क्योंकि मोमेंटम है, ऊपर जा रहा है, एक बार इसने ये लेवल तोड़ा तो फिर अपने नए लाइफ टाइम हाई की तरफ चलेगा। पर ये मार्केट सेंटिमेंट ड्रिवन स्टॉक है, समझिए दोस्तों, अगर जब तक मार्केट का सेंटिमेंट पॉजिटिव है ये स्टॉक भी तेजी से बढ़ेगा। अब अगर आज की मार्केट की सेंटिमेंट की बात करें तो एनएसई का कारोबार आज बहुत तेज हुआ था, पर बाद में जरा सी शॉर्ट शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी दिखाई दी थी, देखिए यहां पर, और उसके बाद में फिर ये ऊपर गया, तो काफी चॉपीनेस रहा। सुबह नौ बजे से लेकर सवा नौ बजे से लेकर यहां तक आपका एक साइडेड डायरेक्शन था सवा ग्यारह बजे तक। उसके बाद कभी ऊपर जा रहा है, कभी नीचे जा रहा है, कभी ऊपर जा रहा है, कभी नीचे जा रहा है, पर बंद होते होते 1.5% बंद हुआ है। और अगर देखें बैंक निफ्टी तो बैंक निफ्टी करीब 3.6% ऊपर बंद हुआ है। तो काफी अच्छा दिन था आज। यहाँ पर बैंक आपको दिख रहे हैं क्लियर कट सारे ऊपर चारों के चारों बैंकिंग सेक्टर के स्टॉक्स हैं। इंडसइंड बैंक करीब 12% बढ़ा है, शानदार ग्रोथ दिखाई है। गिरने वालों में कम ही शेयर है, आपका डॉक्टर रेड्डी हो गया, हिंडाल्को हो गया, तो ये सब थोड़ा थोड़ा आपको गिरने का अनुमान बता रहे हैं यहां से। अब हम क्या कर सकते हैं इसकी प्रक्रिया आगे इस पर्टिकुलर क्वेश्चन पे जाते हैं जो क्वेश्चन उन्होंने पूछा है कि अकाउंट में अगर बोनस शेयर नहीं आए हैं। देखिए दोस्तों, जो ये शेयर ट्रेड होते हैं ये टी प्लस टू कैटेगरी में ट्रेड होके आते हैं, तो आपको कम से कम दो बिजनेस डे देना पड़ेगा जो उनकी रिकॉर्ड डेट है, क्योंकि कंपनी को काम करने के लिए भी टाइम चाहिए, कंपनी को पूरे कंसोलिडेट करना होता है। अब सब कुछ इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म है तो एक दिन में हो जाता है, तो इसलिए इसकी रिकॉर्ड डेट बताएंगे और उसके बाद आपको एक्सपेक्टेशन बताएंगे कि तब तक आपके पास प्राइस आना चाहिए। उससे पहले कुछ और बेसिक इंफॉर्मेशन देखते हैं। AARTI DRUGS की मार्केट कैपिटलाइजेशन 6000 करोड़ के आसपास है, तो जब आप अगर इसका शेयर खरीदें तो पांच परसेंट से कैपिटल से ज्यादा मत खरीदना। Please consult your financial adviser. जैसा हमने बताया टी प्लस टू की डिलीवरी होनी होती है हर शेयर में, चाहे आप प्राइमरी मार्केट से खरीदे यानी स्टॉक मार्केट से पैसे लेके खरीदे, या फिर आपको कंपनी बोनस इशू दे या स्प्लिट इशू दे, तो वो सब के सब टी प्लस टू डिलीवरी में आते हैं। तो हमारी आपसे सलाह यही है कि अक्टूबर फर्स्ट के बाद में आप अगर इसको देखेंगे, जो कि आज शुरू हो गया है हमारा, तो अगला दिन छुट्टी है दो तारीख का, उससे आगे फिर पांच और छह, छह तारीख तक आपके अकाउंट में ये शेयर आ जाना चाहिए दोस्तों। अगर नहीं आता है तो आपको अपने ब्रोकर के साथ कंसल्टेशन करनी पड़ेगी, ब्रोकर को बताना पड़ेगा, मेल देना पड़ेगा या फिर कॉल कीजिए उनको ताकि वो हेल्प कर सके उसमें। पर हमारी उम्मीद यह है कि 6 अक्टूबर तक आपके पास, उससे पहले ही बल्कि उसके आपका आ जाना चाहिए। मैक्सिमम वेट आपको 6 अक्टूबर तक करना पड़ेगा। अब अगर AARTI DRUGS के कुछ Fundamental ANALYSIS करें तो सेल्स देखिए क्या शानदार बढ़ रही है, 22 करोड़ से 32 करोड़ से 27 करोड़ से अट्ठावन करोड़ और अब 85 करोड़, तो कंटिन्यूअसली ऊपर ग्रोथ है।
यह एक प्राइमरी रीजन है, मार्केट ऐसे स्टॉक को लाइक करता है जिसमें ग्रोथ बढ़ती है। उसका रीजन क्या है? क्योंकि ये एपीआई मैन्युफैक्चर करते हैं, ड्रग्स का काम करते हैं, उनमें मार्जिन बहुत ज्यादा होता है, तो प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ती जाती है। दोस्तों हम लोग निफ्टी और बैंक निफ्टी में एक्टिवली ट्रेड करते हैं और अगर आपको स्टॉक मार्केट लर्निंग करनी है या मेंटरिंग चाहिए तो हम ये सर्विस, पेड सर्विस प्रोवाइड करते हैं along with Nifty and bank Nifty intraday future and option trade. आप चाहें तो टेक्निकल वर्कशॉप भी ज्वाइन कर सकते हैं, मेल डाल दीजिए। इसकी डेट जो है अक्टूबर फर्स्ट है, तो जैसा हमने बताया क्योंकि सेकंड अक्टूबर की छुट्टी है गांधी जयंती की वजह से, सिक्स अक्टूबर तक आपको शेयर आपके अकाउंट में आ जाने चाहिए। अब जरा टैक्स बेनिफिट का विश्लेषण कर लेते हैं, क्योंकि इसमें बहुत टैक्स बेनिफिट मिलता है, बहुत लोग इसका फायदा उठाते हैं। कैसे? सपोज आप चार्ट पे चलते हैं, बताते हैं। सपोज आपने इसको शेयर को बोनस की डेट के आसपास खरीदा है, आपको पहले से नहीं है स्टॉक, तो हम इसकी बात कर रहे हैं कि आप शॉर्ट टर्म आपके पास गेन आ जाएगा इस स्टॉक के लिए। तो देखिए अगर इंट्राडे पैरामीटर भी देखा जाए तो सॉरी डेली पैरामीटर देखा जाए, इसने कंटिन्यूअसली बाय सिग्नल दिया हुआ है अपना यहां से जब से इसने क्रॉस किया था। तो अब मान लीजिए आपने, आपके पास शेयर का एवरेज प्राइस करीब करीब मान के चलिए कि आपका सात सौ रुपए के आसपास जब आपने ये शेयर था उस टाइम पे, तो इसका इक्विवेलेंट आप लगा लीजिए कि थ्री टू वन के रेफरेंस में, तो आपका तीन हजार रुपए के आसपास अगर आप प्राइस मान लीजिए, आपने दो हज़ार पाँच सौ से तीन हज़ार के आसपास आपका प्राइस है, ऐसा रेंज मान के चलते हैं, ढाई हजार मान के चलते हैं, ढाई हजार से आपका प्राइस गिर के अब आठ सौ रुपए हो गया है। तो जब आपके पास एक शेयर था ढाई हजार रुपए का, वो अब गिर के आठ सौ रुपए हो गया, तो हर शेयर पे आपको करीब करीब सत्रह सौ रुपए का नुकसान है। ठीक बात है। तो जब आप एक शेयर बेचेंगे तो उसका सत्रह सौ रुपए का नुकसान जो आपको शॉर्ट टर्म में हुआ है, और short term in the sense एक साल से कम में, तो वो आप इक्विवेलेंट प्रॉफिट से कैंसिल कर सकते हैं अपना, जिसके ऊपर आपको टैक्स नहीं देना पड़ेगा। तो क्योंकि आपने अगर और कोई कंपनी खरीदी है जिसमें आपको प्रॉफिट है और आपने वो शॉर्ट टर्म में उसको बेच दिया है, तो आपको गवर्नमेंट को टेन परसेंट टैक्स देना पड़ता है। तो टेन परसेंट टैक्स आपका इस लॉस से बच सकता है। तो मान लिया आपके पास एक शेयर था, अब आपके पास चार शेयर हो जाएंगे, तो आप अपना एक शेयर बेच सकते हैं और जो लॉस बनेगा उससे वो अपने प्रॉफिट से एडजस्ट कर सकते हैं दूसरे शेयर में। मान लिया आपने रिलायंस खरीदा हुआ था और रिलायंस का शेयर आपने बेच दिया है अब, तो उससे कुछ प्रॉफिट मिला है आपको, उसका प्रॉफिट का एग्जैक्ट अमाउंट अगर आपके एग्जैक्ट अमाउंट से मैच हो जाता है तो आपकी टैक्स लाइबिलिटी जीरो हो जाएगी। और जो आपके पास जो तीन शेयर बचे हैं वो अब आपके पास फ्री ऑफ कॉस्ट के हैं। तो उसके जब आप लॉन्ग टर्म में टैक्स बेनिफिट देखेंगे तो आपको लॉन्ग टर्म में उसका टैक्स पे करना पड़ेगा फ्री ऑफ कॉस्ट के रेफरेंस में, क्योंकि उसकी कॉस्ट जीरो होगी अब आपके पास में। तो इस बात का ध्यान रखना, टैक्स बेनिफिट के लिए अच्छा शेयर, अच्छा स्प्लिट न्यूज अच्छी होती है टैक्स बेनिफिट के लिए या बोनस शेयर। अब इसने कंटिन्यूअसली अपर सर्किट किया है, यहां से देखिए आज का अगर हम देखेंगे इसका डेली चार्ट के बेसिस पर, इसको पंद्रह मिनट के चार्ट दिखाते हैं तो आपको समझ में आए कि आज की प्रक्रिया कैसी रही इसकी। तो आज जब इसने खुला यहां पर, सुबह एक छोटा सा डिप बनाया, ऊपर खुला था अपर सर्किट, नीचे गया, फिर दूसरी पंद्रह मिनट की बार में फिर ऊपर गया और फिर उसके बाद में कंसिस्टेंटली ये अब जा रहा है। पहले दिन की बात करें, आज की अगर बात करें तो आज तो उसने कुछ डिप ही नहीं दिया है। अक्टूबर फर्स्ट में सीधा का सीधा अपर सर्किट में गया है कंटिन्यूअसली, कोई किसी को ज्यादा खरीदने का भी मौका नहीं मिला। वॉल्यूम देखिए बहुत कम वॉल्यूम है यहाँ पर। तो आगे के लिए बहुत अच्छा शेयर है, आपको अपने पोर्टफोलियो में रखना चाहिए। थोड़ा प्रॉफिट बुक करना अच्छा है, टैक्स बेनिफिट भी है और साथ ही साथ में आपको इतना अच्छा गेन मिल रहा है इसमें, दो दिन में दस परसेंट सर्किट अपर हो गया है और बोनस शेयर मिल रहे हैं, तो ये थोड़ा सा एक प्रॉफिट बुकिंग कर लेनी चाहिए कुछ शेयर के लिए। दोस्तों हमारे चैनल का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव आपको स्टॉक मार्केट के बारे में एजुकेशन प्रोवाइड करना है। उसमें वेरियस वीडियो बने हैं एजुकेशन वीडियो की प्लेलिस्ट में, आप चैनल पर सब्सक्राइब करके उसको देख सकते हैं अगर आपको चाहिए तो। अब अगर हम बात करें आगे आने वाले टाइम के लिए आपको क्या प्रक्रिया अच्छी रहेगी, कैसे आप काम कर सकते हैं इस स्टॉक मार्केट में आगे टाइम के लिए इस स्टॉक के साथ में, तो कुछ पैरामीटर्स में स्टडीज ऐड कर देते हैं ताकि आपको आगे का रुख पता लग जाए। तो बुलिंजर बैंड एक बहुत अच्छा बैंड है जिसके थ्रू आप पता लगा सकते हैं आगे क्या प्रक्रिया होगी। अब ये बाहर निकल गया है, नैरो बैंड था, तो अब बैंड एक्सपेंशन के लिए थोड़ा सा ऊपर जाने की डेफिनेटली कोशिश करेगा। तो यहाँ से एक पॉजिटिव आउटलुक बन रहा है स्टॉक का। अब यहीं पे अगर हम इसका एलिगेटर इंडिकेटर भी देखें तो क्लियर कट यहाँ पे नैरो रेंज हो रही थी, पर अब इसने अच्छा ऊपर सर्किट बनाना शुरू कर दिया है, जो कि एक अच्छा साइन है स्टॉक मार्केट के लिए। प्रमोटर होल्डिंग 61% है, एफआईआई की होल्डिंग करीब एक परसेंट है, ये बढ़ा रही है तो आगे बढ़ेगी और, और डीआई में म्यूचुअल फंड के पास में करीब चार परसेंट की होल्डिंग है इसमें, तो काफी अच्छा स्टॉक है उस तरह से अगर देखा जाए तो। और रिटेलर के पास अच्छी अट्ठाईस परसेंट के आसपास है। हमने कुछ टाइम पहले इसको बताया था, इफेक्ट ऑफ बोनस शेयर के बारे में वीडियो बनाया था। तो ये देखिए लॉस इसलिए दिखा रहा है क्योंकि आपका चार, एक शेयर के बजाय अब चार शेयर हो गए और उनकी कीमत वन फोर्थ हो गई है, तो इस वजह से आपको लॉस दिख रहा है, पर वो लॉस आप टैक्स बेनिफिट के लिए एडवांटेज गेन कर सकते हैं और जो बाकी शेयर बचे रहेंगे उसको आप रेंटल इनकम की तरह से यूज करते रहिए आगे आने वाले टाइम के लिए। लॉन्ग टर्म व्यू बहुत पॉजिटिव है AARTI DRUGS का, आप जितना मर्जी चाहे तब तक इसको अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं। ये एक अच्छा शेयर है, पर ध्यान रखिए दोस्तों, फार्मा सेक्टर जनरली जब चलता है तो बहुत तेजी से चलता है, पर उसके बाद फिर कुछ टाइम के लिए वो सुस्त पड़ जाता है, तो ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। इसलिए हम हमेशा कहते हैं अपना टारगेट रखना, थोड़ा प्रॉफिट बुक कर लेना, बाकी शेयर को आप अपने बच्चों के लिए गिफ्ट की तरह से रख सकते हैं, पर कुछ शेयर आप प्रॉफिट कर लीजिए अभी बुक। अगर इसका लॉन्ग टर्म का टारगेट देखा जाए तो तीन साल से पांच साल के अंदर, क्योंकि फार्मा सेक्टर में थोड़ा प्रिडिक्ट करना बहुत डिफिकल्ट होता है, हमारी कैलकुलेशन के बेसिस पर इसका प्राइस आपको करीब करीब चौदह सौ रुपए से पंद्रह सौ रुपए की रेंज मिलेगा तीन साल के अंदर आगे आने वाले टाइम के लिए। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक बटन दबाना, आपका कोई भी क्वेश्चन है कमेंट बॉक्स में लिखिए, हमारी टीम एक्टिवली मॉनिटर करती है और उनके आपको आंसर देने की कोशिश करती है। अगर कोई गलती हो गई हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में बताना फीडबैक की तरह से, ताकि हम आगे फर्दर इंप्रूव कर सकें। ये आपका चैनल है दोस्तों, आप अपने क्वेश्चन पूछिए, हम उसका आंसर करने की कोशिश करेंगे, अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिखाएंगे और साथ में आपको आगे लर्निंग के भी सहूलियत देंगे। जय हिंद, जय भारत, आपका दिन मंगलमय हो। Bye guys.